Hello friends ये red line है वो ये में 20 days की line है ये blue line है वो ये में 50 days की line है nifty जिस तेजी से उपर गया है उस तरह की तेजी मैं पहली बार देख रहा हूँ correction तो आया ही नहीं market सिर्फ one side चली है ऐसी situation में अगर reversal होता है तो investors को नुकसान भी बड़ा ही होता है यहाँ पर moving average का bearish crossover देख सकते है EMA 20 ने EMA 50 को उपर से नीजे की तरफ cross किया यानि कि एक bearish crossover pattern बनी है यह होने के बाद prices नीजे जा सकती है जो moving average देखकर trading करता है वो यहाँ पर बेचेगा short selling करेगा March 2020 से जो भी new investors आये है उन्होंने सिर्फ तेजी देखी है मंदी का experience उनको नहीं है इस support level को ध्यान में रखना चाहिए यहाँ से यहाँ तक जिसने भी लिया वो आज loss में है अगर किसी और stock के लिए आपको ऐसा ही वीडियो देखना है तो आप YouTube search में लिखें CA प्रशांशा और share का नाम जैसे आपको Reliance का वीडियो सर्च करना है तो CA प्रशांशा Reliance और सर्च करें आपको ऐसी ही वीडियो मिल जाएगी मुझे लगता है कल प्राइस नीचे जाएगी दो तिन दिनों का टारगेट तैंक यू